Hello friends, Ram net JRF channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम NTA NET paper one की तैयारी करवाते हैं, वो भी हिंदी मीडियम से और एक सिस्टमेटिक तरीके से। इससे पहले मैंने बहुत सारी वीडियो अपलोड की हैं टीचिंग एप्टीट्यूड और ICT की, अगर आपने वो नहीं देखी हैं तो आप उन्हें भी देख लें। तो आज हम इस वीडियो में करेंगे स्वयं और स्वयं प्रभा। जो ये टॉपिक है स्वयं और स्वयं प्रभा, ये तीन यूनिट्स को कवर करता है, टीचिंग एप्टीट्यूड, ICT और हायर एजुकेशन। इन तीनों में ये टॉपिक आते हैं। आज हम इन टॉपिक्स को डिटेल में करेंगे। अगर आपको स्वयं और स्वयं प्रभा में कोई भी डाउट है तो आज यह वीडियो देखने के बाद आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो आइए देखते हैं डिटेल में स्वयं और स्वयं प्रभा। स्वयं स्वयं की सबसे पहले हमें फुल फॉर्म याद रखनी है, study webs of active learning for young aspiring mind. तो ये फुल फॉर्म हमें इसलिए याद रखनी है क्योंकि कई बार एग्जामिनर इसको पूछ लेता है। तो आगे देखते हैं स्वयं पोर्टल। स्वयं पोर्टल भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय एमएचआरडी और अखिल भारतीय तकनीक शिक्षा परिषद AICTE द्वारा माइक्रोसॉफ्ट की मदद से तैयार किया गया एक ऑनलाइन एजुकेशन पोर्टल है। स्वयं ऑनलाइन एजुकेशन पोर्टल की घोषणा की 1 फरवरी 2017 को पेश आम बजट में भारत सरकार द्वारा की गई थी, जिसको 9 जुलाई 2017 को तत्कालीन राष्ट्रपति माननीय प्रणब मुखर्जी ने लॉन्च किया। तो एमएचआरडी और AICTE ने मिलकर माइक्रोसॉफ्ट की हेल्प से इस पोर्टल को तैयार किया गया और जो 1 फरवरी 2017 को जो आम बजट हुआ उसमें इसकी घोषणा की गई और 9 जुलाई 2017 को माननीय प्रणब मुखर्जी जो हमारे राष्ट्रपति हैं उन्होंने इसको लॉन्च किया। तो फ्रेंड्स, ये 9 जुलाई 2017 की जो डेट्स है उसे भी हमें याद रखना है। आगे देखते हैं, स्वयं पोर्टल को शिक्षा नीति के तीन आधारभूत सिद्धांतों को प्राप्त करने के उद्देश्य से बनाया गया है। ये हैं पहुंच, एक्सेस, सेकंड है निष्पक्षता, इक्विटी और थर्ड है गुणवत्ता, क्वालिटी। तो ये तीनों जो पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्ज़ाम में आ जाते हैं, तो हमें इसको ध्यान रखना है क्योंकि यह एक्सेस दे देगा एग्जामिनर और इक्विटी की जगह इक्वालिटी दे देगा और क्वालिटी। तो हम हमें ये मैच करने भी आने चाहिए कि ये तीनों पॉइंट कौन कौन से हैं, एक्सेस, इक्विटी और क्वालिटी, ये तीनों हमें याद रखने हैं।
एक्सेस इक्विटी क्वालिटी को प्राप्त करने के लिए भारत सरकार ने स्वयं के रूप में जाना जाने वाला एक कार्यक्रम शुरू किया, जिसका उद्देश्य सभी के लिए सर्वोत्तम शिक्षण व्यवस्था उपलब्ध कराना है। जो शिक्षा से वंचित हैं उनके लिए यह डिजिटल इंडिया और उन छात्रों के बीच की खाई को कम करने का एक सामूहिक प्रयास है जो डिजिटल क्रांति से अछूते हैं। तो जो स्टूडेंट्स डिजिटल इनका फ़ायदा उठा नहीं सकते तो उसके लिए उनके लिए भारत सरकार ने स्वयं पोर्टल बनाया है, जिससे बच्चे ऑनलाइन सीख सकते हैं। तो जो स्वयं पोर्टल है उसकी विशेषताएं हम आगे देखते हैं कौन कौन सी हैं। स्वयं पोर्टल की विशेषताएं, पहला हमारा पॉइंट है, स्वयं एक ऑनलाइन लर्निंग पोर्टल है जो विद्यार्थियों के लिए निःशुल्क है, इसलिए स्वयं पोर्टल पर उपलब्ध कोर्स भी निःशुल्क हैं। तो जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है स्वयं, ये बिल्कुल मुफ्त है और जो इस पर कोर्स करवाए जाते हैं उनकी कोई भी फीस नहीं लगती। दूसरा हमारा पॉइंट है, इस पर नौवीं कक्षा से लेकर स्नातकोत्तर पोस्ट ग्रेजुएशन तक के कोर्स उपलब्ध हैं। नौवीं से एमए तक के कोर्स यहाँ पर उपलब्ध हैं। थर्ड पॉइंट देखते हैं, जो छात्र प्रमाण पत्र लेना चाहेगा उन्हें कुछ फीस देकर कोर्स को सफलतापूर्वक उत्तीर्ण करने के बाद प्रमाण पत्र दिया जाएगा। जैसे कोई बच्चा सर्टिफिकेट या प्रमाण पत्र लेना चाहता है तो उसे कुछ न्यूनतम फीस पे करनी होगी, जिससे उस कोर्स को करने के बाद उसको प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। फोर्थ पॉइंट देखते हैं, स्वयं पोर्टल पर उपलब्ध पाठ्यक्रम को चार भागों में बांटा गया है। तो जो स्वयं पर जो पाठ्यक्रम उपलब्ध होगा उसको हम चार भागों में बांटा गया है। तो देखते हैं वे कौन कौन से हैं। पहला है वीडियो व्याख्यान यानी वीडियो लेक्चर, उसमें वीडियो लेक्चर प्रोवाइड किए जाएंगे। सेकंड है खास तौर पर तैयार की गई अध्ययन सामग्री स्टडी मटेरियल, जो कोर्स से रिलेटेड जो मटेरियल होगा स्टडी मटेरियल वो वहाँ पर उपलब्ध होगा, जिससे डाउनलोड भी कर सकते हैं और उसको उसका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। थर्ड हमारा पॉइंट है परीक्षा तथा प्रश्नोत्तरी के माध्यम से स्वयं मूल्यांकन परीक्षा। तो इसमें जो भी कोर्स से रिलेटेड प्रश्नोत्तरी यानी क्विज और क्विज वगैरह होंगे उससे स्टूडेंट्स को अपना इवैल्यूएशन करने में भी हेल्प मिलेगी। अगला पॉइंट हम देखते हैं, शंकाओं के समाधान के लिए विचार विमर्श ऑनलाइन डिस्कशन होगा। अगर किसी भी बच्चे को डाउट है तो उसके लिए ऑनलाइन डिस्कशन भी होगा।
अगला पॉइंट देखते हैं, स्वयं पोर्टल पर engineering, science, humanities, language, commerce, management, library, education आदि विषयों के कोर्स उपलब्ध हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, इसमें सभी उच्च शिक्षा उच्च शिक्षा विषय और कौशल क्षेत्र पाठ्यक्रम शामिल हैं। तो जो उच्च शिक्षा से रिलेटेड सब्जेक्ट हैं और जो कौशल क्षेत्र पाठ्यक्रम है, सभी इसमें शामिल हैं। अगला पॉइंट है, इसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि प्रत्येक छात्र को सस्ती कीमत पर उच्च उच्च गुणवत्ता वाली उच्च शिक्षा तक पहुंच हो। तो इसका मेन पर्पज़ ये है कि सब सभी को कम फीस में उच्च शिक्षा वाली शिक्षा प्राप्त हो। देश भर के सैकड़ों संस्थानों के शिक्षाविद सीनियर स्कूलिंग से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन तक लगभग सभी विषयों में स्वयं के माध्यम से बड़े पैमाने पर खुले ऑनलाइन पाठ्यक्रम विकसित करने और देने में शामिल हैं। तो इसमें जो अच्छे टीचर्स हैं, स्कूल से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन तक सभी सभी इसमें कार्य करते हैं और ये एक बड़ा ऑनलाइन पाठ्यक्रम कोर्स करवाते हैं। तो इसमें क्या है, ऑनलाइन पाठ्यक्रम मूक विकसित करने और देने में शामिल है। तो जो फ्रेंड्स ये मूक है, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स, इसको हम अगली वीडियो में डिटेल में पढ़ेंगे कि ये क्या है। तो ये तो स्वयं था, आगे देखते हैं हम स्वयं प्रभा क्या है। Swayam Prabha Swayam Prabha three three two D T H चैनलों का एक समूह है जो पूरी तरह से जी सैट फिफ्टीन उपग्रह का उपयोग करके ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई सेवन आधार पर उच्च गुणवत्ता वाले शैक्षिक कार्यक्रमों के प्रसारण के लिए समर्पित है। चार घंटे की कक्षा होगी जो दिन में पांच बार दोहराई जाएगी। तो जो ये स्वयं प्रभा है, ये एक डी टी एच चैनल का एक समूह है और जो ये फ्रेंड्स दिया गया है जी सेट फिफ्टीन, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, इससे एक बार क्वेश्चन भी आया था। तो जी सेट फिफ्टीन हमें याद रखना है। उपग्रह, ये उपग्रह का प्रयोग करके इसमें ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई सेवन आधार पर उच्च गुणवत्ता वाले शैक्षिक कार्यक्रम हैं उनका प्रसारण होता है। ट्वेंटी फोर यानी चौबीस घंटे और सातों दिन ये चैनल उपलब्ध रहते हैं। तो इसमें क्या होगा, रोज़ चार घंटे की कक्षा होगी और जो दिन में फाइव टाइम्स दोहराई जाएगी। तो फ्रेंड्स चार घंटे की क्लास होगी और उसको दिन में पांच बार उसको रिपीट किया जाएगा। इससे छात्रों को अपनी सुविधा का विषय चुनने की अनुमति दी जाएगी। यह मुख्य रूप से गुणवत्ता वाले शिक्षण संस्थानों को और दूर दराज के क्षेत्रों तक पहुंच बनाना है, जहां इंटरनेट की उपलब्धता अभी तक एक चुनौती है। तो फ्रेंड्स, ये इंटरनेट से काम नहीं करता। ये डीटीएच जो हमारी घरों में लगी हुई होती है उस पर यह कार्य करता है। तो इसमें इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे इलाके अब भी ऐसे हैं जहां पर इंटरनेट की सुविधा मौजूद नहीं है, और है भी तो उसमें वो काफ़ी उनकी काफ़ी स्पीड बहुत कम होती है। तो ये डीटीएच वहाँ भी अच्छे तरीके से काम करता है। डीटीएच चैनल कार्यक्रम टेलीकास्ट के लिए जी सैट फिफ्टीन उपग्रह का उपयोग कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये जी सैट फिफ्टीन हमें याद रखना है। इस जी सैट फिफ्टीन उपग्रह का प्रयोग हम इसको टेलीकास्ट करने के लिए कर रहे हैं। आगे देखते हैं, चैनल पर बाइजैग यानी Bhaskaracharya institute for space applications and geo informatics Gandhinagar से अपलिंक किए गए हैं। जो इनका मेन सेंटर है वो गांधीनगर है और इससे ये लिंक हुए हैं। इसमें N P T L, I I Ts, U G C, C C E C, IGNOU, N C R T, N I O S द्वारा सामग्री प्रदान की जाती है। ये इन्फ्लिबीनेट इनका एक वेब पोर्टल है। वेब पोर्टल के रख रखाव की जिम्मेवारी का कार्य इन्फ्लिबीनेट सेंटर का है। तो फ्रेंड्स, आगे देखते हैं कि ये डीटीएच चैनल किन किन चीज़ों को कवर करता है। तो पहला हमारा पॉइंट है उच्च शिक्षा, कला और विज्ञान, वाणिज्य, प्रदर्शन कला, सामाजिक विज्ञान और मानविकी, इंजीनियरिंग, प्रौद्योगिकी, कानून, चिकित्सा, कृषि आदि जैसे विभिन्न विषयों को कवर करने के बाद स्नातकोत्तर और स्नातक स्तर की पढ़ाई पर पाठ्यक्रम आधारित पाठ्य सामग्री स्वयं के माध्यम से सभी पाठ्यक्रमों को प्रमाणन रूप के लिए तैयार किया जाएगा। तो इसमें उच्च शिक्षा के जो भी कोर्स हैं वो सब इस डीटीएच चैनल के माध्यम से करवाए जाएंगे। सेकंड हमारा पॉइंट है स्कूल शिक्षा यानी नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक के शिक्षक के परीक्षण के साथ साथ भारत के बच्चों के लिए शिक्षण और सीखने के लिए मॉड्यूल और उन्हें बेहतर ढंग से समझाने में सहायता करने के लिए और पेशेवर डिग्री कार्यक्रमों के लिए प्रवेश के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में भी उनकी सहायता करते हैं। तो ये स्कूल, जो हमारी स्कूल की शिक्षा है नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक, तो उसमें भी ये स्टूडेंट्स की हेल्प करता है। अगला हमारा पॉइंट है पाठ्यक्रम आधारित पाठ्यक्रम, जो भारत और विदेशों में भारतीय नागरिकों के जीवन भर के सीखने वालों की आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं। जो भारत और विदेशों में रह रहे भारतीय हैं उनके लिए भी ये हेल्पफुल होगा। लास्ट हमारा पॉइंट है सहायक छात्र कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के साथ साथ जो प्रतियोगी परीक्षाओं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी जो स्टूडेंट्स कर रहे हैं उनकी भी यह हेल्प करेगा। तो फ्रेंड्स, आज हमने इस वीडियो में स्वयं और स्वयं प्रभा के बारे में जाना। तो फ्रेंड्स, जो हमारा स्वयं है वो क्या है? वो एक ऑनलाइन पोर्टल है और जो हमारा स्वयं प्रभा है वो हमारा डीटीएच चैनल के माध्यम से यह काम करता है। तो इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि इसमें नाम एक जैसे हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। स्वयं तो हमारा ऑनलाइन पोर्टल है और ये हमारा डीटीएच चैनल पर काम करता है। तो फ्रेंड्स, आज जो ये स्वयं और स्वयं प्रभा है इसको मैंने डिटेल में बताया। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपके डाउट को दूर करूंगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए और इस चैनल पर और अधिक वीडियो देखने के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और साथ ही इसे शेयर भी करें। तब तक के लिए खुश रहिए और अपने जीवन में आगे बढ़ते रहिए। Thank you.